हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है STUDY MITRA में। दोस्तों, अभी हम लोग बिहार स्टेट टेक्स्ट बुक को पढ़ रहे हैं, जिस क्रम में हमने class6 का शुरू किया है geography को। geography के साथ साथ हिस्ट्री भी साथ साथ चल रहा है। playlist में आपको ये सारा वीडियो मिल जाएगा। तो आज उसी क्रम में हम लोग आगे देखेंगे चैप्टर नंबर 4। यह class6 का चौथा चैप्टर है। नाम क्या है चैप्टर का? prithvi ke pramukh sthal roop। तो आज हम लोग इसको देखेंगे और इसे को लाइन बाय लाइन अच्छे से समझेंगे। आप लोग को वीडियो अच्छा लग रहा है, यह देखकर हमें भी बहुत अच्छा लगता है और हमें आत्मविश्वास हमारा बढ़ता है कि हम और अच्छा वीडियो बनाएं। तो आप लोग को मैं एक रिकमेंड करूंगा कि playlist में बिहार स्पेशल वीडियो है, टोटल 8 वीडियो है, उन आठों वीडियो को जरूर देखिए। उसको देखिएगा तो बिहार स्पेशल का कोई भी क्वेश्चन छूटने वाला नहीं है। बहुत अच्छा बना वीडियो है, जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। prithvi ke pramukh sthal roop। अब पृथ्वी, prithvi के प्रमुख स्थल रूप क्या क्या होंगे? विभिन्न स्थलाकृतियां, पर्वत, पठार और मैदान, इनके बारे में पढ़ने वाले हैं। तो हम लोग जैसा कि देख रहे हैं class6 में क्या है, बातचीत के क्रम में हम लोग पढ़ते हैं। टेक्स्ट बुक ऐसा ही बनाया गया है, कहानी के तरह पढ़ते हैं। तो आज क्या कहानी है? पटना जंक्शन पर गरीब रथ दिल्ली की ओर जाने के लिए तैयार थी। मतलब बच्चे दिल्ली जा रहे हैं। बिहार के विभिन्न जिलों से आए लड़कियां और लड़के शिक्षिकाओं के नेतृत्व में 26 जनवरी की परेड में भाग लेने दिल्ली जा रहे हैं। यानी जो बच्चे आए हुए हैं बिहार के अलग-अलग जिलों से आए हैं और वो शिक्षिकाओं के नेतृत्व में कहाँ जा रहे हैं? दिल्ली। किस लिए? परेड को देखने के लिए 26 जनवरी की। सभी अपने अपने सीट पर बैठ गए। गाड़ी चल पड़ी। बच्चे बहुत उत्साहित थे, होना ही है अगर पहली बार दिल्ली जा रहे होंगे देखने के लिए। थोड़ी देर में गाड़ी सोन नदी के पुल को प्राप्त कर पार करने की गड़गड़ाहट सुनाई देती है। तभी राहुल बोला, अभी थोड़ी देर में यह गाड़ी हमारे गांव के पास से गुजरने वाली। कौन बोला? राहुल, क्योंकि उसका घर उसी सोन नदी के किनारे होगा कहीं पे। खिड़कियों से देखना दूर दूर तक मैदान ही मैदान नजर आते हैं। अब आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि सोन नगर जहां बहती है वहां पे क्या नजर आते हैं, तो दूर दूर तक क्या है, मैदान ही मैदान नजर आते हैं। और दूर दूर तक पहाड़ों का कोई नामो निशान नहीं दिखाई देगा। इसका मतलब वह कौन से एरिया से जा रहा है, मैदानी भाग से जा रहा है। बीच में दखल देते हुए मनोज बोला, अरे हमारे वाल्मीकि नगर में तो घने जंगल और पहाड़ दिखाई पड़ते हैं। अब मनोज कहाँ था, कहाँ उसका घर था? वाल्मीकि नगर में होगा। चलिए, वाल्मीकि नगर बहुत इंपॉर्टेंट है। बिहार का इकलौता नेशनल पार्क कहाँ पे है? वाल्मीकि नगर में। और ये वाल्मीकि नगर जो है किस जिला में पड़ता है? यह पश्चिमी चंपारण जिला में पड़ता है, जो बिहार के किस हिस्से में है? तो पश्चिमी चंपारण बिहार के किस हिस्से में है? उत्तरी हिस्से में, ऊपर की तरफ है। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है वाल्मीकि नगर। राहुल बोला, सच मैंने कभी नहीं देखा है। तभी गीता बोल उठी, ऐसा भी क्या, अभी राजगीर और जमुई की ओर जाओ तुम्हें पहाड़ियां दिखाई पड़ेंगी। राजगीर और जमुई से लेके मुंगेर तक क्या है, वहां पे आपको पठार दिखाई देगा, पहाड़ियां दिखाई देती है। बिल्कुल सही बात है।
मनोज बोला, मेरे यहाँ के पहाड़ बहुत ऊंचे और बड़े हैं। तभी गीता बोली, नहीं नहीं, मेरे यहाँ के पहाड़ ज़्यादा ऊंचे हैं। अब मनोज और गीता दोनों के घर के आसपास पहाड़ी था तो दोनों में हो गया। तभी शिक्षिका इन बच्चों की बात सुनकर मुस्कुरा रही थी। उन्होंने सभी बच्चों को पास बुलाया और बोला, कहा क्या बोला, सुनिए, ये पहाड़, पठार और मैदान प्रकृति की देन है। यानी पहाड़, पठार और मैदान ये किसकी देन है? प्रकृति की, मनुष्य निर्मित नहीं है। यहाँ पर मैं फिर आपको एक बार बोलूँगा कि बिहार स्पेशल में जो हमने वीडियो बनाया है उसको देखिएगा, उसको देखिएगा तो एकदम बिहार बहुत अच्छे से आपके दिमाग में आ जाएगा और एक भी क्वेश्चन मिस नहीं होगा और ये सारी चीज़ें भी उसमें है। शिक्षिका ने राहुल से पूछा, देखिए यहाँ बीच में क्वेश्चन दे रखा है वाल्मीकि नगर कहाँ है, कहाँ है आपको पता चल ही गया, बाकी तो सिंपल है। शिक्षा ने राहुल से पूछा, राहुल आप बताइए आपके गांव में भूमि कैसी है, लोग क्या क्या करते हैं? शिक्षिका ने किससे पूछा? राहुल से। राहुल, अब देखिए एक चित्र दिया हुआ है जो कि मैदानी भाग का चित्र है, कहाँ है? खेत है, बीच बीच में ये तार के पेड़ हैं, तो मैदानी भाग ऐसे ही होता है समतल। राहुल बोला, हमारे गांव में दूर दूर तक समतल भूमि है, यानी मैदान में क्या होता है? समतल भूमि, कहीं ऊंची नीची नहीं है। और इसमें लोग क्या बोते हैं? धान, गेहूं, चना एक इत्यादि फसलें लगाते हैं। नदी और तालाब भी है कहाँ? मैदानी भाग में। कृषि कार्य के लिए लोग वर्षा पर आधारित हैं। हमारे देश में अधिकतर लोग तो कृषि के लिए किस पे आधारित है? वर्षा पे। इसीलिए कहा जाता है कि भारतीय कृषि मानसून के साथ जुआ है। ये लाइन बहुत बार पूछा गया है, क्यों? बरसात के दिनों में पानी खेतों में रुक जाता है। सिंचाई के लिए वर्षा के जल का भंडारण आहर में भी किया जाता है। आहर वही धार जिसको बोलते हैं। कुछ किनारों में नहरों की व्यवस्था है, ठीक है, कुछ जगहों पे नहरों की व्यवस्था है। नदियों में बांध बनाकर पानी कहाँ तक पहुंचाया जाता है? खेतों तक पहुंचाया जाता है। हर तरफ मिट्टी एक जैसी नहीं है, बिल्कुल सही। बिहार में जो मिट्टी है या पूरे देश में या दुनिया में एक जैसी मिट्टी नहीं, अलग अलग तरह की मिट्टी है। अब देखिए, फिर मैं आपको याद दिलाऊंगा कि बिहार स्पेशल में एक चैप्टर हमने बनाया है बिहार की मिट्टियाँ, और उसमें आप बहुत अच्छे से समझिए कि बिहार के किस हिस्से में कौन सी मिट्टी है। तो यहाँ पे क्या कहते हैं, कहीं चिकनी है तो कहीं दोमट मिट्टी है। खेतों की जुताई के लिए हल, बैल, ट्रैक्टर, पावर टिलर का प्रयोग किया जाता है। हल तो लगभग अब खत्म ही हो गया है। चिकनी मिट्टी को केवाल मिट्टी भी कहते हैं, और जिसमें धान की फसल खूब होती है। अगर आपसे पूछे धान की फसल किस मिट्टी में होती है, चिकनी मिट्टी में होती है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? केवाल मिट्टी भी। इसका रंग कैसा होता है? काले रंग का होता है। दलदली मिट्टी में दलहन की फसल खूब होती है। दलदली में दलहन की फसल खूब होती है। कई गांव पक्की सड़क से जुड़े हुए हैं तो कई गांव कच्ची सड़क से। अभी भी कहीं कहीं पे कच्ची सड़क है, नहीं तो अधिकतर गांव तो पक्की सड़क से जुड़ ही चुके हैं। यहाँ पर बैलगाड़ी चलती है, ट्रैक्टर, ठेला, ऑटो आदि सामग्रियों से पशुओं का चारा ढोया जाता है और भी कई चीज़ इत्यादि ढोए जाते हैं। कुछ लोग बस रेलगाड़ी बस और रेलगाड़ी से शहर में नौकरी करने जाते हैं। बिहार से कई लोग बाहर जाते हैं नौकरी करने के लिए, काम करने के लिए। आपने गाँव में देखा होगा, आपके आसपास या आपकी जान पहचान के कई लोग हैं। कई गाँवों में नदी नालों के किनारे सरकार ने पेड़ भी लगाए हैं। आपने देखा होगा कि रोड के किनारे सरकार ने क्या लगा रखा है, पेड़ लगा रखा है। वहीं कहीं कहीं नदी के किनारे भी पेड़ है। कुछ लोगों ने अपनी ज़मीन में लकड़ी के फल के लिए बगीचे भी लखा लगा रखे हैं। बिल्कुल देखो, आम के बगीचे, लीची के बगीचे हैं, कहीं कहीं शीशम का लोग बगीचा लगाते हैं, सागवान भी लगाते हैं। किस लिए? लकड़ी के लिए। शहरी क्षेत्रों के नज़दीक रहने वाले खेतों में सब्जियां की खेती की जाती है। क्यों? क्योंकि वो सब्जी आसानी से बिक जाता है शहरी, और शहरी लोगों को सब्जी भी तो चाहिए, सबको चाहिए, लेकिन गांव में तो इजीली उपलब्ध है, लेकिन शहर के लोगों को तो गांव से ही सब्जी आती है। साथ ही घरों के नज़दीक वाली ज़मीन पर कुछ किसान सब्जियां भी उगाते हैं जिनकी बाजार में खूब मांग है। होम मतलब जो कि कम उर्वरक का प्रयोग करके होता है। आप लोग ये अपने घर में पक्का सब्जी उगाते होंगे, कम से कम लता वाली चीज़ें तो ज़रूर उगाते होंगे। और गांव में तो लगभग हर घर के आसपास क्या होता है, छोटी ज़मीन होता है जिसमें क्या करते हैं, सब्जी उगाते हैं, जिसे हम लोग बाड़ी भी बोलते हैं। रहने के लिए पक्के और कच्चे मकान है। खाने के लिए भात, रोटी, दाल, सब्जी, दूध, चूड़ा, सत्तू और चना प्रमुख है। जब इतना बात राहुल बताया तो अध्यापिका जी बोली, बहुत अच्छा राहुल, आपने बहुत अच्छी बात बताई। शिक्षिका ने बात आगे बढ़ाते हुए कहा, प्राय नीची और समतल भूमि का प्रदेश मैदान कहलाता है। अब बताइए, अगर आपसे कोई पूछे कि मैदान किसे कहते हैं तो क्या कहिएगा? नीची और समतल भूमि का प्रदेश जो होता है, जहाँ प्लेन होता है, उसको मैदान कहते हैं। मैदान की सबसे बड़ी विशेषता क्या है कि समुद्र तट से ऊंचे या नीचे भी हो सकते हैं। कहीं कहीं अधिकतर जगह ऊंचे ही है, लेकिन कहीं कहीं समुद्र तट से नीचे भी हो सकते हैं, परंतु समीपवर्ती पठार और पर्वत से ऊंचे कभी नहीं होते हैं। बिल्कुल सही, मैदान जो है हमेशा पर्वत और पठार से नीचे होता है। यहाँ प्रायः एक ही प्रकार की मिट्टी से बने होते हैं जिसमें थोड़ा बहुत स्थानीय अंतर हो जाता है। मैदान मुख्यतः कितने प्रकार के होते हैं देखिए, पहला क्या है, अपर्दक मूलन मैदान। यह मैदान जिसकी रचना में अपर्दन की क्रिया का प्रमुख हाथ रहता है, अपर्दन मूलक मैदान कहलाता है। जैसे फिनलैंड का मैदान, उत्तर यूरोप और कनाडा के पूर्वी क्षेत्र का मैदान। अपर्दन मतलब अपर्दन होते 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 वहां पे मैदान बन गया तो उसको बोलेंगे अपर्दन मूलक मैदान। दूसरा है निक्षेपण। अपर्दन मतलब क्या होता है, उसी एरिया के जो चीजें हैं ना वो घिस घिस के क्या हो जाता है, मैदान में बदल जाता है। दूसरा निक्षेपण मूलक मैदान। निक्षेपण की क्रिया के द्वारा नदियों, हिमानियों तथा वायु तथा सागर तरंगों से जो कि मैदान बनते हैं उसे निक्षेपण के मैदान कहते हैं। ये कैसे होता है? होता है क्या कि नदी क्या करती है, जैसे बाढ़ आती है ना तो वो अपनी मिट्टी को ले जाती है और जहां जहां बाढ़ आती है हर जगह फैला देती है। इससे क्या होता है, उस एरिया में मैदान बन जाता है, इसी को निक्षेपण कहते हैं। निक्षेपण मतलब एक स्थान से उठाओ और दूसरे जगह पे डाल दो। तो इस तरह के मैदान का उदाहरण कौन कौन से हैं? केरल के तट का मैदान, हंगरी का मैदान इत्यादि। तीसरा है रचनात्मक मैदान। इस प्रकार के मैदानों का निर्माण पृथ्वी की आंतरिक हलचलों के द्वारा होता है। पृथ्वी के अंदर प्लेटें हैं, पृथ्वी के कोर में प्लेट है, वो प्लेट में क्या होता है, हलचल होती रहती है, उससे क्या जो मैदान का निर्माण हुआ वह है कौन सा, रचनात्मक, जैसे उत्तरी अमेरिका का मध्यवर्ती मैदान। मैदानी क्षेत्रों में जीवन यापन के लिए भोजन, जल, आवास, परिवहन की सुविधाएं आसानी से उपलब्ध होती है। बिल्कुल सही, मैदान में बहुत आसानी से मिल जाता है, इसीलिए मैदान की आबादी ज़्यादा देखने को मिलेगी आपको। ऐसे क्षेत्रों में सड़क मार्ग, रेल मार्ग अन्य सुविधाएं आसानी से प्रदान की जाती है। क्यों? क्योंकि मैदान में सड़क बनाना, रेल मार्ग बनाना आसान होता है। अच्छा बताइए, पहाड़ में रेल बनाना है और मैदान में कौन सा आसान होगा? पहाड़ में पहाड़ को काटना होगा, कितना मुश्किल काम है, जबकि मैदान हिस्सा में बहुत आसानी से बना सकता है। तभी शिक्षिका ने कहा, बिहार का अधिकतर भाग गंगा नदी के दोनों तरफ मैदानी भाग के रूप में फैला हुआ है। याद रखिएगा कि बिहार जो है ना, बिहार उतना अच्छा तो भी नहीं बन पा रहा है, इस टाइप का बिहार है, और गंगा नदी एकदम बीच से बहती है, तो ऊपर का हिस्सा को बोलते हैं गंगा नदी का उत्तरी हिस्से का मैदान और नीचे दक्षिण, यानी गंगा नदी जो है, ये हो गया गंगा नदी, तो गंगा नदी के दोनों तरफ क्या है, मैदानी हिस्सा है, कहाँ, बिहार में, और बिहार का अधिकतर हिस्सा इसीलिए क्या है, मैदानी हिस्सा है। तो ये इंपॉर्टेंट बात हो गया कि बिहार का अधिकतर भाग गंगा नदी के दोनों तरफ मैदानी भाग के रूप में फैला हुआ, और इसमें कौन सा काम होता है, कृषि कार्य होता है। और ऐसे मैदान पश्चिम में पंजाब से लेके पूरब में असम तक फैले हुए हैं। ये इलाके सतलज, गंगा और ब्रह्मपुत्र का मैदान कहलाते हैं। यह पूरा मैदानी क्षेत्र अन्न उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। मैदानी क्षेत्र में ज़्यादा अन्न का उत्पादन होता है, इसे भारत के उत्तरी मैदान के नाम से जाना जाता है। भारत का जब नक्शा देखिएगा ना, ओहो उतना अच्छा भी नहीं बन पा रहा है इस तरह से, ओह बहुत गड़बड़ हो गया। लेकिन देखिए ये जो ऊपर का हिस्सा है वहाँ पे मैदान है, यानी उत्तरी हिस्से में क्या है, मैदान ही मैदान है। इसके लिए एक वीडियो है, नाइन्थ क्लास का जो वीडियो है ना, पहला चैप्टर, वो उसको देखिएगा, आपको एकदम अच्छे से समझ में आ जाएगा कि भारत का प्राकृतिक बनावट कैसी है। अब अगला दूसरा टॉपिक क्या है, पठार। तो शिक्षिका की बात सुनते सुनते बच्चे आपस में बात करने लगे। तभी शिक्षिका ने कहा, मैदानी भाग के अलावा हमारे देश में पठारी क्षेत्र भी है, क्या आपको मालूम है? बच्चों ने नाम में सिर हिलाया। बच्चों को क्या पता, बच्चे तो अभी सीख रहे हैं। तो शिक्षिका ने बताया कि पठार के आसपास की भूमि से ऊंचा होता है, यानी पठार जो होता है वो अपने आसपास की भूमि से ऊंचा होता है तथा उसके ऊपर का भाग सपाट होता है। पठार की ऊंचाई कुछ सौ मीटर से लेकर के कुछ हजार मीटर तक हो सकती है। कुछ पठार तो हजारों किलोमीटर के क्षेत्र में फैले हुए हैं। हमारे देश में दक्कन का पठार तथा छोटा नागपुर पठार इसके अच्छे उदाहरण हैं। इसके अलावा तिब्बत का पठार संसार का सबसे ऊंचा पठार है और पामीर की पठार को संसार का संसार की छत भी कहा जाता है। आइए चित्र में देखिए, यहाँ देखिए, ये वाला जो हिस्सा है ये क्या है? ये मैदानी हिस्सा है, इसी को हम लोग उत्तर का मैदान कहते हैं। इसमें ऊपर पे क्या है? सिंधु नदी, फिर सतलज नदी है, फिर यमुना नदी, फिर गंग, मतलब यहाँ यमुना नदी हो जाएगी, फिर गंगा नदी बहती है, फिर उसके बाद कोसी होती है, और लास्ट में इधर से ब्रह्मपुत्र नदी बह के आती है। तो यहाँ पे क्या है, ये सारी नदियाँ जो है ना, यह एक मैदान बनाती है जिसे उत्तर भारत का मैदान कहते हैं। और यह खेती, यहाँ खेती सबसे ज़्यादा अच्छी होती है। और नीचे का हिस्सा देखिए, नीचे के हिस्सा में जो ये रेड कलर में ये दिख रहा है ना, ये पठारी हिस्सा हो जाता है, जिसमें दक्कन का पठार और छोटा नागपुर का पठार है। तो चलिए यहाँ से सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या आता है बताइए, सब संसार का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है और संसार की छत किस पठार को कहा जाता है? राजू पूछ बैठा, इन पठारों में क्या मिलता है? इन पठारों में खनिज भंडार मिलते हैं। खनिज का सबसे अच्छा भंडार कौन सा हिस्सा होता है? पठारी हिस्सा। जैसे झारखंड पूरा पठार है, लेकिन वो खनिज के मामले में बहुत ही क्या है, अमीर है, बहुत प्रचुरता है वहाँ पे। अब आपसे क्वेश्चन किया गया छोटा नागपुर के पठार में कौन कौन से खनिज मिलते हैं, ये खनिज हमारे जीवन को कैसे प्रभावित करते हैं। देखिए छोटा नागपुर के के पठार में कई खनिज मिलते हैं, बॉक्साइट, अभ्रक, तांबा, लोहा, ये सारे खनिज मिलते हैं। और इन खनिजों से हमारे जीवन को कैसे प्रभावित करते हैं? आप देखिए हमारे जीवन में हम लोग चीज़ें उपयोग करते हैं, बिना खनिज का संभव हो पाता है। जैसे देखिए लोहा, उसका कितना चीज़ें प्रयोग करते हैं, तांबा, सोना, हर चीज़ का प्रयोग हमारे जीवन में होता है। आप बाइक चलाते हैं, बाइक का सारा सामान किससे, लोहा वगैरह से बना हुआ है जो कि खनिज है। अब जैसे पेट्रोल है, तो पेट्रोल भी क्या है, वो भी एक खनिज है। तो खनिज के बिना हमारे जीवन संभव नहीं है। तो खनिज पे अलग से ही वीडियो बनाएंगे, और अभी तो शुरुआत है, आप लोग लगातार बने रहिए, एकदम कंप्लीट पढ़ाई हो जाएगी। पर्वत, तीसरा क्या है, पर्वत। तो मनोज बोला कि दीदी मेरे पश्चिम चंपारण जिला में भी तो पठार है। तभी शिक्षिका बोली नहीं नहीं नहीं, तुम जो पठार कर रहे हो वो पठार नहीं बल्कि पर्वत है। और किस पर्वत का हिस्सा है वो? हिमालय का निचला हिस्सा है। ये लंबी श्रृंखला के रूप में फैले होते हैं। पर्वत किस रूप में फैले होते हैं? श्रृंखला के रूप में। ऐसी श्रृंखला को पर्वत श्रेणी कहते हैं। ये बहुत ऊंचे होने के कारण कुछ पर्वत तो हमेशा बर्फ जमी रहती है। बिल्कुल सही, हिमालय पे जब बर्फ जमी रहती है। इनमें से कई नदियां निकलती है, गंगा, सतलज, यमुना, सिंधु, ब्रह्मपुत्र, ये सब वहीं से तो निकले हैं हिमालय से, उसी बर्फ से, ग्लेशियर से। भारत में हिमालय पर्वत पर बर्फ जमी रहती है और कई नदियां भी इनसे निकलती है। कौन कौन सी, अभी तो हमने बोला ही था। अरावली पर्वत पर बर्फ तो नहीं जमती, किंतु वहां भी वर्षा जल के कारण नदियां निकलती है। अब देखिए ये हिमालय, हिमालय में एवरेस्ट की चोटी दिखाया जाता है और एवरेस्ट की चोटी जो है दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है और इसकी ऊंचाई कितना है आप लोग कमेंट करके बताइए।
और साथ साथ ये भी बताइए कि दूसरे नंबर पर कौन सी चोटी आती है। हिमालय पर्वत की अधिक ऊंचाई के कारण ही उसके शीर्ष भाग में हमेशा बर्फ जमे रहते हैं, लेकिन कम ऊंचाई के कारण अरावली पर्वत पर बर्फ नहीं जमते हैं। लेकिन हाल के दिनों में वहां भी बर्फबारी हुई है, दीदी मनोज ने कहा। तो शिक्षिका बोली कि हाँ, पर्यावरण में बदलाव कई संकेत हैं और ऐसा कभी कभी होता है। देखिए, पर्वतों का आकार एक जैसा नहीं होता है। बिहार में बड़े पर्वत तो नहीं है, किंतु छोटी छोटी पहाड़ियां जरूर है, जिन्हें आप राजगीर, गिरियक, बराकर, हवेली खड़गपुर और मंदार हिल में जाकर देख सकते हैं। दीदी बताइए, सब बच्चे ध्यान से सुन रहे थे। उन्होंने आगे कहा कि पर्वत से निकलने वाली नदियों के जल का प्रयोग सिंचाई तथा पनबिजली उत्पादन के लिए किया जाता है। हम लोग के एरिया में भी क्या गंगा नदी हो गई, कोसी, गंडक, इन चीज़ों से सिंचाई की जाती है। पर्वतों को कई प्रकार की वनस्पतियां और जीव जंतु पाए जाते हैं, जिनसे हमें लकड़ियां, चारा, औषधि आदि प्राप्त होते हैं। पर्यावरण पर्वत पर्यावरण संरक्षण एवं वर्षा कराने में भी सहायक होता है। हमारे देश में वर्षा कराने में हिमालय का भी बहुत बड़ा योगदान है। परंतु पर्वतों पर यातायात कठिन होता है। क्यों होता है? क्योंकि वहाँ पे सड़क बनाना मुश्किल है, रेल बनाना मुश्किल है, इसलिए यातायात बहुत कठिन होता है। क्योंकि वहाँ चढ़ाई ज़्यादा होती है और पत्थर इतने मजबूत होते हैं, उन्हें काट कर सड़क बनाना मुश्किल हो जाता है। और साथ साथ यहाँ खेती करना भी कठिन होता है। अब बताइए पहाड़ पे कैसे खेती होगी, मुश्किल है कि नहीं? वहाँ पे थोड़ी बहुत जहाँ पे मिट्टी होती है वहाँ पे खेती किया जाता है, लेकिन फिर भी खेती करने के लिए लोग वहाँ पे क्या करते हैं, सीढ़ी नुमा खेत बनाते हैं। चलिए आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि पहाड़ों पे कैसे खेत होते हैं, तो कैसे खेत बनाया जाता है। देखिए एक चित्र है सीढ़ी नुमा खेत का। घने जंगल, अत्यधिक ऊंचाई एवं परिवहन के अभाव के कारण यहाँ की जमीन मैदानी की अपेक्षा कठिन है। यानी मैदानी भाग में जीवन यापन करना के मुकाबले पहाड़ी भाग में जीवन यापन करना ज़्यादा मुश्किल है। क्यों है? इन समस्याओं के कारण। अब देखिए, पर्वत के ऊपर भाग पे लोग चढ़ने का काम करते हैं, जिसे पर्वतारोहण कर, यह एक खेल है जो आज के समय में बहुत ज़्यादा ही लोकप्रिय होता जा रहा है। तो पर्वतारोहण का खेल अत्यधिक ऊंचाई वाले पर्वतों पर होता है। सैलानी के लिए पर्वत पर्यट सैलानियों के लिए ये पर्यटक स्थल आकर्षण के केंद्र है। पहाड़ जहाँ बर्फ जमी होती है वहाँ पर लोग स्कीइंग करते हैं। स्कीइंग क्या करते हैं? बर्फ पर फिसलने वाला काम। इस चित्र में देखिए यहाँ पे क्या बर्फ पे फिसलते हैं, तो इसको स्कीइंग भी कहते हैं। ये तो खैर पर्वतारोही का चित्र है। स्कीइंग में क्या होता है कि पैर में एक पट्टी पहन लेते हैं लोग, उसके ऊपर हो गए, फिर हाथ में एक डंडा है और इस डंडा से की सहायता से क्या होता है, आगे की तरफ फिसलते हैं, इसी को स्कीइंग कहते हैं। शिमला और कश्मीर में पर्यटन पर्यटक इसका खूब आनंद लेते हैं। हाँ दीदी, फिल्मों और टीवी में हमने ऐसा देखा है, आप लोगों ने भी देखा होगा। बिल्कुल सही करो दीदी ने हमें से हिलाया।
अब इसमें बोला कि भारत के कौन कौन से स्थान पर्वतीय पर्यटन के क्षेत्र, एक तो कश्मीर हो गया, उत्तराखंड का एरिया हो गया, हिमाचल प्रदेश के कुछ एरिया हो गए, शिमला, मनाली, ये सब। उसके अलावे सिक्किम में शिलोंग, सिक्किम जो है ना उसका कुछ एरिया है जो कि पर्वतारोहण के लिए प्रसिद्ध है, पर्वतीय पर्यटक स्थल, जैसे सिक्किम में कौन सा दार्जिलिंग वगैरह हो गया। दीदी ने बताया कि पर्वत तीन प्रकार के, पर्वत तीन प्रकार के कौन कौन से हैं? बलित पर्वत, भ्रंशोत्स पर्वत और ज्वालामुखी पर्वत। इनकी सतह, पहले बलित पर्वत को देखते हैं, इनकी सतह क्या होती है? ऊबर खाबर एवं शिखाएं शंक्वाकार होती है। कैसा? इसकी सतह ऊबर खाबर होती है लेकिन शिखाएं ऐसे पर्वत शंक्वाकार होती है, शंकु के आकार का। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? बलित पर्वत। भारत में ये कहाँ है? हिमालय पर्वत और दक्षिण अमेरिका का एंडीज पर्वत। ये बलित पर्वत के उदाहरण है और ये सबसे नए पर्वत भी हैं, नवीन पर्वत भी है, कम उम्र के पर्वत हैं। दूसरा है भ्रंशोत्थ पर्वत। पृथ्वी के आंतरिक हलचलों के कारण पृथ्वी पर दरारें पड़ जाती है। दो दरारों के बीच का भाग ऊपर उठ जाता है और इससे उठे भाग को भ्रंशोत्थ पर्वत कहा जाता है और भारत का सतपुड़ा पर्वत जो है इसका उदाहरण है। होता क्या है, जैसे पृथ्वी है, पृथ्वी के इस कोर में, कोर में क्या है, अलग अलग चट्टानें हैं और इन चट्टानों के टकराने से आंतरिक हलचल के कारण क्या होता है, पृथ्वी पे भूकंप आ जाता है, वो हिलने डुलने लगती है। तो हिलने डुलने से क्या होता है, ये हिस्सा उबर खाबर हो जाती है, दरारें पड़ जाती है कहीं के। तो इस दरारों के बीच का भाग जैसे ये उठ गया तो यहाँ पर जो पर्वत बन जाता है इसी को भ्रंशोत्थ पर्वत कहा जाता है। तीसरा है ज्वालामुखी पर्वत। ज्वालामुखी के निकले लावे एवं पदार्थों के ठंडा होकर जमा हो जाने से जो पर्वत बनता है इसका नाम है ज्वालामुखी पर्वत। इटली का विसुवियस पर्वत इसका उदाहरण है। भारत के अंडमान निकोबार का बैरन आइलैंड में सक्रिय ज्वालामुखी पर्वत पाए जाते हैं। भारत में सिर्फ एक ही जगह पे जो पाया जाता है ये वाला ज्वालामुखी पर्वत, और एक मतलब ज्वालामुखी सिर्फ एक ही जगह पे है, और वो कहाँ पे है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह के किस आइलैंड में? बैरन आइलैंड में। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट हो गए। कम ऊंचाई वाले पर्वतों को पहाड़ी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पहाड़ी। देखिए ज्वालामुखी वाले पर्वत में क्या होता है ना कि जैसे ज्वालामुखी जब निकलता है तो इस तरह से निकलता है और उसका लावा दोनों तरफ फैलता रहता है, फैलता रहता है। कुछ दिनों के बाद क्या होगा, ज्वालामुखी बंद हो जाएगा, फिर ये ठंडा हो जाता है और ठंडा जब हो जाता है तो ठंडा होने के बाद ये क्या होता है, एकदम पर्वत का शक्ल ले लेता है, इस तरह से पर्वत बन जाता है और इसी पर्वत को क्या बोलते हैं, ज्वालामुखी पर्वत कहा जाता है।
मैदानों, पठारों और पहाड़ों के बदलते चेहरे। शिक्षिका ने आगे कहा कि अब तो हम मैदान, पठार और पहाड़ पहले जैसे नहीं रह गए ये सभी बच्चे चौंक गए, बोले क्यों? शिक्षिका बोली, बढ़ती जनसंख्या के कारण। बढ़ती जनसंख्या के लिए हमें क्या चाहिए? भोजन, वस्त्र, आवास की जरूरत पड़ती है। और इसके लिए लोग क्या करते हैं? मैदान में जनसंख्या बढ़ गई तो लोग पहाड़ों पर बसने लगे और पर्यटन के लिए बहुत लोग पहुंचते हैं। जब पर्यटन के लिए पहुंचते हैं तो वहाँ पे बहुत सारा काम करते हैं, कचरा फेंकते हैं, जिससे वहाँ पे प्रदूषण हो जाता है और वहाँ प्रदूषण भी बढ़ जाता है और इसके कारण भी जो है वो जगह पहले के जैसे अब नहीं रहे। इसके साथ साथ सड़क निर्माण के लिए भी इन्हीं पठारों और पहाड़ों को काटा जाता है, इससे ये विलुप्त होते जा रहे हैं। मैदानों में परिवहन, जल, समतल भूमि की उपलब्धता के कारण कल कारखाने लगे हैं। क्यों लगे हैं? क्योंकि यहाँ पे एक तो आबादी अच्छी है तो यहाँ पे लोग मिल जाते हैं काम करने के लिए, परिवहन अच्छा है, जल मिल जाता है, समतल भूमि के कारण यहाँ पे इंस्टॉलेशन आसान है, इसलिए यहाँ पे कल कारखाने लगे हैं, जिससे आबादी काफ़ी घनी हो गई है। कल कारखानों के लिए खनिजों की उपलब्धता कहाँ से है? पठारों से ही आता है, इसलिए पठारों का दोहन हो रहा है। इन सब की प्राकृतिक सुंदरता प्राकृतिक सुंदरता घट रही है। क्यों? क्योंकि प्रकृति को हम लोग दोहित कर रहे हैं, वहाँ पे प्रदूषण भी बढ़ रहा है और वन क्षेत्र घटे हैं। मैदानी भागों में सहसा से उपलब्ध भूजल का जबरदस्त उपयोग से कृषि कार्यों में, कल कारखाने एवं आवासीय कार्यों में हुआ है, इसलिए इसका भी दोहन है। हम लोग, आप लोग सब जानते हैं कि गांव में हम लोग क्या चापाकल लगाते थे या कुआं से जल लेते हैं, जो कि भूमिगत जल को लेते हैं, लेकिन उसका भी दोहन इतना ज़्यादा होता है, इतना ज़्यादा लोग निकालते हैं और बर्बाद भी करते हैं, जिससे क्या होता है कि वो जो जल का स्तर है वह अब कम होता जा रहा है। जैसे गंगा के किनारे वाले जगहों में पहले 30-40 फीट पे भी पानी आसानी से मिल जाता था, लेकिन अब वही 100 फीट तक पहुंच गए, लोग 100 से ऊपर तक हैंडपंप गलवा रहे हैं। यही वजह है कि इन क्षेत्रों में भूजल का स्तर गिरता जा रहा है और जल संकट पैदा हो रहा है। आने वाले दिनों में हमें गिरते भूजल स्तर की समस्या का जबरदस्त सामना करना पड़ेगा। बिहार में तो अभी नहीं है, लेकिन अगर ये स्थिति इस तरह से दोहन होता रहा तो समस्या आने वाले समय में आ सकती है। चलिए अब कुछ क्वेश्चन को देखते हैं जो इस किताब में ही है। बिहार में सोन नदी किस क्षेत्र से गुजरती है? हमने देखा था किस क्षेत्र से? मैदानी क्षेत्र से, क्योंकि बच्चे ने क्या कहा था, देखो दूर दूर तक पहाड़ पठार कुछ नहीं दिख रहा है, सिर्फ क्या दिख रहा है? मैदानी ही मैदान। वाल्मीकि नगर बिहार के किस क्षेत्र में उपलब्ध है? किस क्षेत्र में? पश्चिमी चंपारण है, जो कि बिहार के किस क्षेत्र में है? उत्तरी क्षेत्र में है। और यह भारत का इकलौ, भारत नहीं, माफ कीजिएगा, यह बिहार का इकलौता राष्ट्रीय यानी नेशनल पार्क है। धान की फसल के लिए कौन सी मिट्टी चाहिए? कौन सी मिट्टी चाहिए? चिकनी मिट्टी चाहिए। पठार के ऊपर की सतह क्या होती है? नुकीला, सपाट, संकीर्ण, ढालदार। सपाट होती है। पर्वत कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। खाली स्थान को भरिए। बिहार का अधिकतर भाग डैश नदी के किनारे, कौन सी नदी के किनारे? गंगा नदी के किनारे, मैदानी भाग के रूप में फैला हुआ। डैश को संसार की छत, किसको? पामीर की पठार को। पहाड़ों की लंबी श्रृंखला को क्या कहते हैं? पर्वत श्रेणी कहते हैं, पर्वत श्रेणी कहते हैं। शिमला और कश्मीर देश के प्रमुख क्या है? पर्वतीय पर्यटन क्षेत्र हैं।
प्राकृतिक वातावरण के बदलते स्वरूप का मुख्य कारण बढ़ती क्या है? जनसंख्या। और इस जनसंख्या के कारण क्या बढ़ता है? प्रदूषण। सही मिलान के भ्रंशोत पर्वत, बलित पर्वत, प्राचीन पठारी, निरपेक्षात्मक मैदान। तो देखिए जब भी बनाइए ना तो बहुत आसानी से बन सकता है ये सब। जब भी मिलान बनाए तो पहले जो सबसे आसान हो उसको मिलाइए। हिमालय क्या है? हिमालय बलित पर्वत है। चलिए हमने मिला दिया। प्राचीन पठार कौन सा है? दक्कन का क्षेत्र। निपेक्षात्मक मैदान कौन सा है? हंगरी का मैदान। और भ्रंशोत पर्वत कौन सा हो गया? सतपुड़ा पहाड़ी। आराम से मिल गया। तो देखिए प्रश्न उत्तर जो है ना, हम लोग सारा चैप्टर अभी खत्म कर लेंगे तीन चार दिन के अंदर, फिर उसके बाद एक दिन रखेंगे जिसमें सारे चैप्टर से जो जो महत्वपूर्ण प्रश्न बन रहा है ना उन सबको हम लोग एक साथ करेंगे। और ये सीरीज आपको कैसा लग रहा है कमेंट करके बताइए, और जिसको ज़रूरत हो ना उन तक शेयर भी कर दिया कीजिए। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जन जय हिंद, मिलते हैं अगले वीडियो में।